ये फूडी इस वेल्कम टू वेदिशी की चाना जम बना रहे हैं कैप्सिकम मैगी स्प्रिंग रोज और नूडल स्प्रिंग रोज चलिए शुरू करते हैं पहले हम एक कड़ाई को कैस पर रख देंगे और उसमें दूच मच और डालेंगे मैं सरसो का देली उसकरती हूं तेली घर्म जाने के बाद मैं इसमें प्यास जाल रही हूं अब मैं इसमें थोड़ी से शिंबला में प्याट करूंगी अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं अब मैं इसमें आदा ग्लास पानी डाल रही हूं यह मैंने नूडल मसाला लिया है वो मैं इसमें आट करूंगी अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं अब मैं इसमें मैंगी याट करूंगी और अच्छे से मिक्स कर लोंगी दो से तीन मिक्स में हमारी मैंगी बन के त्यार हो जाएगी मैं इसे लगाता चलाते हुए बना रही हूं अब मैं इसमें चिली फ्लेक्स टालूंगी और अच्छे से मिक्स कर लोंगी हमारी मैंगी त्यार हो चुकी है अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे यह देखिए हमारी मैंगी त्यार हो चुकी है मैंगी के त्यार होने के बाद मैं कड़ाई में पानी गरम करने के लिए रख देती हूं इसमें एक चमच टेल डाल रही हूं और आदा चमच नमक तेल डाले से हमारे नुडल चिपकेंगे नहीं अच्छे से मिक्स कर लेते हैं अब मैं इसमें चमच नुडल डाल रही हूं यह मैंने नॉर्मल नुडल ही लिए हैं तीन से चार मिट में हमारे नुडल उबल जाएंगे अच्छे से चलाते हूं मिक्स कर लेंगे नुडल सुपर चुके हैं अब इन्हें थोड़े दे चलाने के बाद मैंने निकाल लूँगी यह देखिए आसानी से तूट रहे हैं अब मैं इन्हें इस्टेन कर लेती हूं और इनके ओपर एक लास ठंडा पानी डाल देती हूं अब मैं इन्हें अलग-अलग फैला लेती हूं ताकि बचा हुआ पानी भी निकल जाए गैस अन कर लेते हैं अब हमने नूडर्स बनाएंगे इसके लिए मैंने लिये हैं ओईल यह मैंने तीन चमच ओए लिया है अब हम इसमें लैसुन और प्याज एट करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब मैं इसमें शिम्ला में चैट कर देती हूं अब थोड़े देर भूल लेती हूं हम इसमें आदा चमच नमक डाल देंगे ताकि माई सबजें यल्दी से कल जाएं अब हम इसमें अपने नूड़ा लेट कर देते हैं और अच्छे से मिक्स कर लेते हैं हम इसे नीचे से उपर के वर मिक्स करना है तक कि चिपके नहीं अब मैं इसमें एक चमच सोय सॉस डाल रही हूं आप इसे वाइट में अगर भी यूज कर सकते हैं यह नूडल मसाला यह मैंने एक चमच लिया है अच्छे से मिक्स कर लेते हैं यह जिली फ्लेक्स यह थोड़ा सा चाट मसाला लिया है हमारी जामीन रेडी हो चुकी है अब हम इसे प्लेक में निकाल लेते हैं यह देखिए मैंने स्प्रिंग रोस के लिए शीट्स पहले तहीं तयार कर ली थी देखिए कितनी पतली बनी हुई है अब मैं पहले नूडल स्प्रिंग रोल बनाऊंगी यह मैंने मैदे को पानी में खोल के एक वेविकुल बनाया है अब हम इसमें चाव में इनको रख देते हैं और इसके चारों तरफ को लगा देते हैं अब हम इने दोनों साइट से पोल्ट कर देते हैं और यहां पर सावी लगा देते हैं अब हम इसे रोल कर लेंगे कि अब हम यहां पर से बन कर देते हैं यह देखिए हमारा इस इस स्प्रिंग रोल बीकुल रेडी हो चुका है आप देख सकते हैं, आपको नूडल देख रहे होंगे, इस शीट्स बहुत पकली बनी हुई है तारी, अब हम मैगी स्प्रिंग रोल बनाएंगे, इसके लिए मैंने मैगी को लिया है, अब मैं सब भी को लगा रेती हूं उसके चारो दरब, इससे आप अच्छे से लगाएं ताकि आपके नूडल पटेंगे नहीं, नहीं खुलेंगे, और हम इसे भी अच्छे से फोल्ट कर लेते हैं, अब हम इने रोल कर लेंगे, और इसे बंद कर देते हैं, यह लिए जिए हमारा मैगी स्पिंग रोल भी रेटी हो चुका है, अब मैं आप एक और तरीका बताऊंगे इसे रोल करने का, इससे मैं चाम में डाल देती हूँ, अब हम इसे एक साइट से बंद कर देंगे, फिर इसके ओपर दूसरी साइट से बंद कर देंगे, और बाकी बच्चेवे कोनों को भी चिपका देने हैं, यह देखिए इस तरीके से, हमारी स्प्रिंगल पॉकेट रेटी है, आप चाहें तो इस तरीके से भी बना सकते हैं, मैंने सारे स्प्रिंगल बना लिया है, अब मैं कड़ाई में गी गरम करूँगी, हमारा गी गरम हो चुका है, अब मैं इसमें अपने स्प्रिंग डूटल आड़ कर रही हो, यह दूए दिरे गुल्डन ब्राउन हो रहे हैं, हमें इने लो फ्लेम पर यह बनाना है, यह देखिए एक भी नहीं खुले है, और यह बहुत अच्छे ही बने है, अब हम इने निकाल लेते हैं, इसी तरीके से मैं सारे स्प्रिंग डूटल बना लूँगी, मैं इन में से एक आपको इस्प्राइट कर दिखाती हूं, देखिए कितने किस्पी बने हैं, अब मैं आपको मैगी स्प्रिंग डूट करके दिखाती हूं, यह देखिए कितना सुंदर बना है, अब हम आपको नूडल स्प्रिंग डूट बी करके दिखाते हैं, देखिए कितना अच्छा बना है, हमारे दूनों स्पिंग रोज बहुत अच्छे बने है यह बहुत ही किस्पी भी बनते है अगर आपको एरी वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूले और बेल बटन को भी ज़रूर दबाएं तापको आपको हमारी वीडियो सबसे पहले झाल को आपको हमारा आपको हमारे यह मारी बन तोफ pषथोड Altरीजे रूले चाल को गष्णक यह इस दूड़र किस्पी से पहले है ना लापको एर प्यु़न को एंच平 Arbeit क किस्पाच भी मारी एरुआ किस्पी शबसे ना दिरूरीं भी ना पैमारर भी, म्हीं जा